नमस्कार मित्रों, Subhedar मूवी की अपार सफलता के बाद अब digpal lanjekar जी ने अपनी अगली फ़िल्म की घोषणा कर दी है। उनकी अगली फ़िल्म का नाम है SHIVRAYANCHA CHHAVA। यह फ़िल्म संभवतः दिग्पाल जी के प्रोजेक्ट शिवराज अष्टक की छठी फ़िल्म रहने वाली है। इससे पहले फरजंद, फतेह शिकस्त, पावन खिंड, शेर शिवराज और Subhedar फ़िल्म इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत बन चुकी हैं। इनमें से ये Subhedar फ़िल्म तो अभी-अभी 25 अगस्त को ही रिलीज हुई थी। आप सभी ने उसे अवश्य देखा होगा, हम सब ने उस पर चर्चा भी की थी। मित्रों, ये SHIVRAYANCHA CHHAVA फ़िल्म जो है ये छत्रपति shivaji maharaj के ज्येष्ठ पुत्र छत्रपति सम्भाजी महाराज के जीवन पर आधारित रहने वाली है। देश धर्म पर मिटने वाला शेर शिवा का छावा था, महाप्रतापी महापराक्रमी एक ही शंभू राजा था। धर्मवीर छत्रपति संभाजी महाराज के शौर्य को बताती हुई ये कविता तो आप सभी ने अवश्य सुनी होगी। मित्रों, उन क्रूर विदेशी आक्रांता मुगलों के आगे ना झुककर अपने धर्म, अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए अपने प्राणों तक की आहुति चढ़ा देने वाले छत्रपति संभाजी महाराज की वीरगाथा को फ़िल्म के माध्यम से जन-जन तक पहुंचाने का जो पावन कार्य करने जा रहे हैं दिग्पाल जी, उसके लिए उनका हृदय से धन्यवाद। सच में इस फ़िल्म को देखने के लिए मैं बहुत उत्सुक हूँ। मैं उत्सुक बस इसलिए हूँ क्योंकि भले ही इस फ़िल्म का बजट कम होगा, लेकिन इसमें हमें वास्तविक इतिहास देखने को मिलेगा, क्योंकि इसे बना रहे हैं digpal lanjekar और उनकी भावना बिल्कुल शुद्ध है, क्योंकि अपने प्रोजेक्ट के तहत अभी तक उन्होंने जितनी भी फिल्में बनाई हैं सभी में प्रोपेगेंडा से दूर वास्तविक इतिहास देखने को मिला है। यदि किसी बॉलीवुड के प्रोडक्शन हाउस ने छत्रपति संभाजी के ऊपर फ़िल्म बनाने का निर्णय लिया होता तो मैं बिल्कुल भी उत्साहित न होता, क्योंकि इतिहास के नाम पर ये लोग केवल झूठ दिखाते हैं, अपना एजेंडा चलाते हैं। महान सम्राट पृथ्वीराज चौहान जी के जीवन पर बनी फ़िल्म इस बात का प्रबल उदाहरण है। किस प्रकार से उसमें एजेंडा भरा गया था, आक्रांता गोरी को अच्छा दिखाने का प्रयास किया गया था। आप सब लोग जानते ही हैं इस बात को। मित्रों, दिग्पाल जी की जो पिछली फ़िल्म थी Subhedar, वो केवल मराठी में ही रिलीज हुई थी, जिस कारण से बहुत से ऐसे लोग हैं जो ये फ़िल्म चाह कर भी नहीं देख पाए। इसीलिए इस बार मैं ये आशा करता हूं कि उनकी ये फ़िल्म SHIVRAYANCHA CHHAVA Marathi के साथ-साथ हिंदी और अन्य भाषाओं में भी रिलीज़ की जाएगी, ताकि धर्मवीर sambhaji maharaj के बलिदानों को जन-जन तक पहुंचाया जा सके। जितना अधिक हो सके उतने अधिक लोगों को ये फ़िल्म दिखाई जा सके। वैसे मित्रों, इस फ़िल्म को लेकर आपके क्या विचार हैं, आप कितना उत्सुक हैं, आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर अवश्य बताइए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम, जय माँ भारती।